हाई फ्रेंड्स वालकम तू टादी डिशिटल क्लास दोस्तों आज के इस वीडियो लेक्षर में हम जानेंगे टाली यार्पी 9 के टेली यार्पी 9 में अपनी कंपनी का लोगो बिल में कैसे प्रिंट करते हैं मतलब जब भी हम बिल बनाते हैं और उसकी प्रिंट देते हैं तो हमें उपर वहां अपना अपनी कंपनी का लोगो दिखाई दे तो आज का इस टॉपिंग में आपको बताने वाला हूं तो दोस्त तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप से एक छोटी की छोटी सी रिक्वेश्ट है कि अभी तक आपने मेरी चैनल को सबस्क्राइब किया तो सबसे पहले सबस्क्राइब कर लीजिए और बाज में आते पहले आइकन को जरूर दबा लीजिए ताकि नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज के इस टॉपिक की टैली एर्पिनाइन में लोगों कैसे प् सबस्क्राइब करना होता है तो सबसे पहले मैं यहां पर टैली एर्पिनाइन खोल लेता हूं और टैली एर्पिनाइन खोलने के बाद हमें कुछ फीचर्स को इनेबल करना होता है तो सबसे पहले मैं F11 दबाता हूं और आपको अकाउंटिंग फीचर्स अपको सबसे पहले दीख रहा होगा हूं वहां पर आपको एंटर देना है और सबसे बहुत बाद आपको यहां पर लाश्टर में दिखला होगा इनेबल कंपनी लोगों आपको इसे येस कर देना है और आपके सामने कुछ एसा इंटरफेस आजाएंगा जैएगा जिसी अप यहस करने तो किसा आपको सामने कुछ इसा इंटरफेस आजाएगा तो दोस्तों इसे यहां पर हमें यह यह कंपनी के जो बी By go है उसका जो भी पाथ है वह हम यहां वाट battery यार्फिद न किना इन पेश्ट कर लिजिए जो भी लोगों आपने जहां भी सेव किया था यह यहां पर और यह जो भी लोकेस ने इसकी वो यहां से मैं सेव कर लेता हूँ यह हमारा सेव कर लेता हूँ और जो भी नाम लिखा हुआ है मैंने लोगों लिखा हुआ है तो यहां पर पीछे लिख देता हूँ लोगो.jpg जो भी लिखा हो वह आप यहां पर इसे नाम लिखकर पीछे मैं यहां इसे सेव कर लेता हूँ तो दोस्तों यह सेव हो गया है दोस्तों तो अब हम देख लेते हैं कि अकाउंटिंग फीचर्स में मैं यहां पर एक बिल्ड बना चुका हूँ इसकी प्रेंट दे 203 ट्रीम और वरफको यह इनएबल कर लेना है प्रिंट लोगो यहां पर भी आपको इस कर लेना है अगर यह नहीं हुआ तो नहीं होगा दोस्तों देखे मैं नहींचे कर दिखा दिया तो आपके समने पात अगर अगर आपका पाथ सही नहीं होगा दोस्तों तो यह यह नहीं होगा दोस्तों मैं आपको फिर स English और बार बेता हुँ कि आपको जो लोकेशन आपने रखा हुआ है जो भी लोकेशन में रखा हुआ मतलब सीड्राइ उसके बाद कौन से फोल्डर में आप रखा है वो फोल्डर में इसके बाद अपने लोगों मतलब आपका लोगों का नाम आपने क्या दिया हुआ है वो सब सही होना चाहिए और उसके पीछे .jpg होना चाहिए तो दोस्तों यह वीडियो बहुत इंपोटन था आपके लिए तो दोस्तों लाइक सेर सब्सक्राइब करना ना बुले तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो